नमस्कार, आप देख रहे हैं next9awaz, मैं हूं आपके साथ सिराज। 24 फरवरी साल 2018, शायद ही बॉलीवुड इस दिन को कभी भुला पाएगा। बॉलीवुड की चांदनी यानी श्रीदेवी इस दुनिया को अलविदा कह गई। ये दर्शकों के लिए एक ऐसी खबर थी जिस पर विश्वास करना मुश्किल था। भारत से दूर दुबई में श्रीदेवी ने अपनी अंतिम सांस ली, लेकिन श्रीदेवी के मौत का कारण आज भी एक सवाल बना हुआ है। ये सवाल आज पाँच साल बाद भी लोगों के जहन में घूम रहा है। इस मामले पर कभी उनके परिवार की तरफ से कोई बयान नहीं आया, लेकिन एक्ट्रेस के निधन के पाँच साल गुजर जाने के बाद बोनी कपूर ने उस रात का वो राज खोला और बताया कैसे श्रीदेवी का मौत हुआ। फिल्म निर्माता बोनी कपूर, जिन्होंने पिछले पाँच सालों से अपनी पत्नी और एक्ट्रेस श्रीदेवी के निधन पर चुप्पी बनाए रखी थी, उन्होंने अब इस मामले पर पहली बार कुछ खुलकर बात की। The new Indian के दिए गए एक इंटरव्यू में फिल्ममेकर ने कहा, यह एक स्वाभाविक मौत नहीं थी, यह एक आकस्मिक मौत थी। मैंने इसके बारे में ना बोलने का फैसला किया था, क्योंकि जब मुझसे जांच और पूछताछ की जा रही थी तो मैंने लगभग 24 या 48 घंटों तक इसके बारे में बात की। दरअसल अधिकारियों ने कहा कि हमें इसलिए ऐसा करना पड़ रहा है क्योंकि भारतीय मीडिया का दबाव बहुत था और उन्हें पता चला कि इसमें कोई बेईमानी नहीं थी। मैं सभी टेस्ट से गुजरा, जिसमें लाई डिटेक्टर टेस्ट और अन्य चीज़ें शामिल थी, और फिर निसंदेह जो रिपोर्ट आई उसमें स्पष्ट रूप से कहा गया कि यह एक आकस्मिक मौत था। बातचीत में उन्होंने आगे बताया कि अपनी पत्नी की निधन के समय भी श्रीदेवी डाइट पर थी और उन्होंने कहा वह अक्सर भूखी रहती थी, वह अच्छी दिखना चाहती थी, वह यह सुनिश्चित करना चाहती थी कि वह एक अच्छी स्थिति में रहे ताकि स्क्रीन पर वह अच्छी दिखे। जब से उनकी मुझसे शादी हुई तब से उसे कुछ मौक़ों पर ब्लैकआउट की समस्या हुई और डॉक्टर कहते रहे कि उसे लो बीपी की समस्या है। बोनी कपूर ने आगे कहा कि नागार्जुन ने एक ऐसी घटना के बारे में बात की थी जब एक शूटिंग के दौरान श्रीदेवी बाथरूम में बेहोश हो गई थी। उन्होंने कहा यह दुर्भाग्यपूर्ण था। बाद में जब उनका निधन हो गया, नागार्जुन अपनी संवेदना व्यक्त करने के लिए मेरे घर आए थे और उन्होंने बताया कि उनकी एक फिल्म के दौरान वह फिर से क्रैश डाइट पर थी और इसी तरह वह बाथरूम में गिर गई और उनके दांत टूट गए थे। फिल्म मेकर ने आगे बताया कि शादी के बाद उन्हें स्ट्रिक्ट डाइट का पालन करने की उनकी आदत के बारे में पता चला, इसलिए वह अपने डॉक्टर से उन्हें कुछ नमक शामिल करने की सलाह या आग्रह करते थे। उन्होंने कहा कि रात के खाने के दौरान भी वह नमक रहित खाने का अनुरोध करती थी। उन्होंने आगे कहा, दुर्भाग्य से एक्ट्रेस ने इसे गंभीरता से नहीं लिया और उसने यह भी नहीं सोचा कि इस घटना का किस हद तक गंभीर हो सकता है। आप देखते रहिए next9awaz, मैं हूं आपके साथ सिराज। नमस्कार।